ज़ीरो से इंग्लिश पढ़ना सीखने के लिए एक बहुत अहम पड़ाव है जो आपको पार करना होगा, और वो है स्पेलिंग रूल्स का। स्पेलिंग रूल्स बहुत अहम रोल अदा करते हैं जब आप अंग्रेजी पढ़ना चाहते हैं। तो अंग्रेजी आप पढ़ ही नहीं सकते जब आपके पास स्पेलिंग रूल्स ना हो या आपको स्पेलिंग रूल्स के बारे में जानकारी ना हो। हे एवरीवन, वेलकम टू मेरा इंग्लिश टीचर। मैं हूं प्रीति मैम, स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज बहुत ही बेसिक वाली अंग्रेजी सीखने वाली क्लास है जहां पर स्पेलिंग रूल्स के बारे में हम लोग सीखेंगे। बहुत ही मतलब बेसिक वाले स्पेलिंग रूल्स हैं जो आपको पता होने चाहिए जब आप अंग्रेजी पढ़ना चाह रहे हैं तब। बात करते हैं सबसे पहले रूल की, जो कि है कि क्यू के बाद यू का प्रयोग होता है। जी हाँ, ये एक ऐसा रूल है जिसको आप गांठ बांध करके अपनी जेब में रख लीजिए, जेब नहीं है तो पर्स में रख लीजिए, ठीक है। क्यू के बाद यू का प्रयोग होता है, ये जान लीजिए। उदाहरण के तौर पर Q U double E N, queen, ये शब्द हम सभी ने सुना है। स्पेलिंग पे अगर गौर फरमाएं तो दिखेगा क्यू के बाद यू का इस्तेमाल हो रहा है। क्वीन यानी कि रानी, क्वीन यानी कि रानी। Question, Q U E S T I O N, question यानी कि प्रश्न। ये शब्द भी काफी सुना हुआ है। स्पेलिंग पर अगर ध्यान दें, अगेन आप रियलाइज करेंगे कि क्यू के बाद यू का इस्तेमाल हो रहा है। Equity, E Q U I T Y, equity यानी कि हिस्सेदारी। अगेन यहां पर भी क्यू के बाद यू का इस्तेमाल हो रहा है। अर्थक्वेक सुना है? अर्थक्वेक जिसको कहते हैं भूकंप, है ना। भूकंप की अंग्रेजी जो है वो अर्थक्वेक होता है, राइट। यहां पर भी आप देखेंगे कि क्यू के बाद यू का इस्तेमाल हो रहा है, भूकंप यानी कि अर्थक्वेक, इसकी स्पेलिंग में भी। अगेन क्या देखने को मिल रहा है हमें कि क्यू के बाद यू का प्रयोग होता है। तो गांठ बांध लिया आपने इस रूल को कि क्यू के बाद आपको यू का प्रयोग करना ही करना है। चलिए बढ़े आगे, अब समझते हैं अगले रूल के बारे में। एक्स के बाद ध्यान दीजिएगा, एक्स के बाद कभी भी एस नहीं आता है, लेकिन, लेकिन है इस रूल में, लेकिन एस का साउंड आता है। उदाहरण दूंगी आपको, बहुत बेहतरीन तरीके से समझ आएगा। पहले समझ लीजिए रूल को कि एक्स के बाद कभी भी एस को नहीं यूज करना है, किसी भी स्पेलिंग में यूज नहीं करना है वाइल राइटिंग। लिखते वक्त एक्स के बाद एस का इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन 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 साउंड जरूर आएगा। उच्चारण जब करेंगे ना उस पर्टिकुलर शब्द का तो एस का साउंड जरूर सुनाई देगा। उदाहरण के तौर पर एक्साइट, एस सुनाई दे रहा है आपको, स्पेलिंग होगी E X C I T E, excite. S आप जैसे इसको बोलिए, मेरे पीछे बोलिए इसको, एक्साइट। एस सुनाई दिया आपने, एस बोला अपनी मुंह से, लेकिन क्या स्पेलिंग में हमने लिखा? लिख ही नहीं सकते ना, रूल है एक्स के बाद एस नहीं आएगा, लेकिन उच्चारण जरूर होगा।
एक्साइट का मतलब होता है उत्साहित। एक्सक्लूसिव, मेरे बात बोलिए, आपको महसूस होगा कि आप एस बोल रहे हैं। एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव का मतलब होता है विशेष। अगेन एक्स के बाद नहीं आएगा एस, लेकिन उच्चारण आएगा। एक्साइज, एक्साइज यानी कि उत्पादक शुल्क। ये एक अलग सा टर्म है, आपको बस उच्चारण पे ध्यान देने की जरूरत है, आपको टर्म पे उतना फोकस करने की जरूरत नहीं है। एक्साइज, एक्स के बाद एस नहीं आया है लेकिन उच्चारण जरूर किया हमने। एग्जॉटिक, उच्चारण करिए, एग्जॉटिक यानी कि अनोखा, एग्जॉटिक यानी कि अनोखा। अगले रूल को समझते हैं। शब्द के अंत में ध्यान दीजिए, शब्द के अंत में कभी भी कभी भी वी या जे नहीं आता है। क्या आपको ये बात पता थी इसके पहले? कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि शब्द के, किसी भी शब्द के अंत में कभी भी वी या जे नहीं आता है। उदाहरण के तौर पर have, H A V E, have यानी कि पास। जज, जज यानी कि न्यायाधीश। वेव, अगला शब्द वेव यानी कि लहर। एज, एज यानी कि किनारा। दिख रहा है आपको? बढ़ते हैं आगे। शॉर्ट वॉवल के बाद, ये अगली हमारी जो रूल है वो है, शॉर्ट वॉवल के बाद सी के या के का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? या तो सी के का प्रयोग होगा, ध्यान दीजिए, या तो सी के का प्रयोग होगा या तो के का प्रयोग होगा। किसके बाद? शॉर्ट वॉवल के बाद। जैसे कि D U C K, duck, D U C K, आपको यू दिख रहा है, उसके बाद सी के है। डक यानी कि बतख, डक यानी कि बतख। Sick, sick, S I C K, क्या है? एस आई सी के, सिक यानी कि बीमार। सी के दिख रहा है आपको। Beak, B E A K, beak यानी कि चोंच, बीक यानी कि चोंच। Peak, P E A K, peak यानी कि चोटी, राइट? पीक यानी कि चोटी। अगले रूल की तरफ बढ़ते हुए, ज्यादातर शब्दों में कम से कम एक वॉवेल होता है, बिना वॉवेल के शब्द का निर्माण नहीं होता है।
ज्यादातर शब्दों में आपको ये चीज दिखेगी कि एक वॉवेल तो होगा ही होगा और मैक्सिमम से मैक्सिमम शब्दों का निर्माण जो है वो वॉवेल के बिना नहीं हो पाता है, है ना। जैसे book, B double O K book यानी कि किताब, बुक यानी किताब। डॉग यानी कि कुत्ता, ओ यहां पर दिख रहा है आपको वॉवेल, है ना। R E A D read यानी कि पढ़ना, यहां पर दो है, है ना, दो वॉवेल है यहां पर। सी ए टी कैट यानी कि बिल्ली। तो आपको दिखेगा, आप, आप आगे से ना देखिएगा, इस चीज को नोटिस करिएगा कि कोई भी शब्द अगर आप बोल रहे हैं, लिख रहे हैं या कहीं पर पढ़ रहे हैं तो उसमें वॉवेल है कि नहीं, ए ई आई ओ यू इन पांचों में से कोई एक लेटर है या नहीं, क्योंकि ज्यादातर शब्दों में कम से कम एक वॉवेल होता ही होता है और बिना वॉवेल के शब्द का निर्माण नहीं होता है, है ना। तो नोटिस करिएगा इसको आगे से, राइट। तो आज की क्लास में हमने बेसिक, बेसिक से भी कम यानी कि जीरो से इंग्लिश पढ़ना सीखा, जहां पर हमने रूल्स को देखा। सबसे पहले हमने देखा कि, कि क्यू के बाद यू का प्रयोग होता है हमेशा, एक्स के बाद कभी भी एस नहीं आता लेकिन एस का साउंड आता है, शब्द के अंत में कभी भी वी या जे नहीं आता है, मतलब कभी भी कोई भी वर्ड जो है वी या जे से एंड नहीं हो रहा होगा। शॉर्ट वॉवेल के बाद सी के या के का प्रयोग होता है और ज्यादातर शब्दों में बिना वॉवेल के काम नहीं चलता, यानी कि शब्द बनेगा तो वॉवेल एक ना एक तो रहेगा ही उसमें, है ना। तो ये कुछ स्पेलिंग रूल्स आज हमने कवर किए जो आपको जीरो से अंग्रेजी पढ़ने, पढ़ना सिखाने में मदद करने वाले हैं। तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी है क्लास को लाइक करिए, क्लास को शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बता दूं आप देख रहे हैं मेरा इंग्लिश टीचर, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप जल्दी जल्दी अंग्रेजी पढ़ना सीख जाए और जल्दी जल्दी अंग्रेजी बोलना भी सीख जाए। मैं आपसे मिलती हूँ आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to मेरा इंग्लिश टीचर।